चलिये, शुरू करते हैं आज का अपना ये वीडियो अनुवानसिकी, इस टॉपिक का जो पहला पॉयंट है वो है अनुवानसिकी के बारे में देखे वे लक्षण जो पेड़ी-दर-पेड़ी क्या होते हैं? संचरित होते हैं उने बोलते हैं आनुवान्सिक लक्षन बतलब जो पीडी दर पीडी क्या होते हैं शिफ्ट होते रहते हैं ट्रांस्फर होते रहते हैं उनकम क्या बोलते हैं अनुवान्सिक लक्षन अब हम बात करते हैं थोड़ा ग्रेगर के बारे में ग्रेगर कौन था देखे अनुवान् सबसे पहले परियोग करा था वो एक ऑस्टेरिया के निवासी थे साइन्टिस्ट थे जिनका नाम था ग्रेगर जोहान मेंडल ठीक है याद रखे गए यह नाम बहुत इंपॉर्णेंट नाम है ग्रेगर जोहान मेंडल ने किसका अविस्कार करा था तो यह था अनुवांसिकी का इन्होंने इन्वेंट करा था इन्होंने अनुवांसिकी सब्द को पहले बार साइन्स के अंदर एड़ करा और उन्हें पूरा तरीके से एक्स्प्रेंट करा कि अनुवांसिकी हूती क्या है जैनिटिक्स किसको बोलते हैं तो अब बात करते हैं आपसे कोशन्स एक्जाम करने में के इस आफंड सब्सक्राइब को सबस्टाइब मुक्त्र जाँ खराओं कौन था डबलू वाट्सन ने 1905 में क्या करा था जैनेटिक्स नाम का परियोग करा था ठीक है जैनेटिक्स नाम का जो परियोग करा था वो ग्रेगर ने भी करा था और वाट्सन ने भी करा था एक्जाम में आपको दो में से को एक नामी देगा दोनों नाम देकर कि वो अपन और आपको वाट्सन भी याद करना है ठीक है अब हम बात करते हैं फीनोटाइप क्या होता है जीवधारियों के जो लक्षण परतेक्स रूप से दिखाई देते हैं डारेक्ट सामने जो विजिबल होते हैं उनके लक्षण तो उसको हम बोलते हैं फीनोटाइप और उसे क्या हैं नोटाइप क्या होते हैं कुछ ऐसे लक्षण जो दिखते नहीं है ठीक है जीवधारियों के अनुवांशिक संग्टन को उसका क्या भोलता है जो की कार को मतलब जिन का बना होता है अनुवांसिक की संबंदी का जो परियोग के लिए मैंडल ने कौन से पाधे का चुना नई, तो यह वास्तर में सही बात है तो इसा आपने इस बात को इस तथ्थे को रखा था कॉनसे पौदिमें को हाथ में onsनु सन्हें कोई रोग जो था पौदे में कर रहा हूं तो वो जो हाउस है जो पूरा वह हौल है वो एक्चुली रोड के नियर में ठीक है थोड़ा इस्टिमान वहने के लिए स्वारी देखिए पौधे का फीनो टाइप अनुपाद क्या होता है कभी कभी एक्जाम में जैसे पेलेंस एक्जाम होते हैं आपके स्टेट होता है यह उता है यह अनुपाद एक ठीक है फीनो टाइप एक अनुपाद दो नुपाद एक अनुपाद एक जो भी आपके पर प्णने सब कुछ इस बुक में आपको मिल जाएगा तो इस बुक को तो आपने अच्छे से पढ़ना पड़ेगा देखिए अब क्या होता है इनाफ एक और फ्टूपद के पौदे गूब एक अनुपात एक और इतोपी पौदे को बोलते हैं जीमें टाइब हनुपात एक नुपातस दोन फार दोन फार दोन फारिग तो तो कभी इस तरह से कुछ लेता हैं अपसे ठीक है तो डरना रही है अब देखिए काफी important जो questions आपके समले बनेगा वो बनेगा आपसे जाती है और उनके गुर्ण सूतर की संख्यार क्या होती है तो घरेली मक्खी जो होती है जो घर में जो मक्खी वरा देखते है तो उसके गुर्ण सूतर की संख्यार कितनी होती है फिर हम बात करते हैं टेरी डो काइट्स की जो संख्यार होती है गुर्ण सूतर के वो इस तेरा सूतर लेकर लेकर सौला सौतर होती है अब हम बात करते हैं गुर्ण सूतर का परतिबादर नामकर्ण सबसे पहले किस ने करा था और कप करा था ये questions बहुत important questions है, बहुत ज़्यादा important questions है, तो जीत रहा था W, वाल्टेर नहीं, 1888 में, और गुर्ड सूतरों में पाए जाने वाले अनुवांशिक पदार्थ को हम क्या कहते हैं, उसको बोलते हैं, जिनॉम, और गुर्ड सूतर के बाहर जिन, यदि कोसी का दिरवे के कोसी क पांगों में होती है, तो उन्हें हम क्या कहते हैं, उसके हम बोलते हैं, प्लाजमा जीन, जिनॉम क्या होता है, और किसने इसका नामपन करा, ये तीरों चीजा आप याद रखेगा, और गुर्ड सूतर की संक्यास में आपको अभी याद कर लेनी है, इसको कल पे नहीं पर जो निरिधारन होता है, वो क्या और होता है। वो डिपांड होता है, गुर्ण सूतरों की संक्या पर और मनूश्यय में गुर्ण सूतरों की संक्यास को अभी हमने ऊपर देखा देखिए मनुष्य के близी जा quello दिये सकों आपको पर दे दिया, आप a fish और बात करते हैं, प अगला पॉइंट हमारा जयाविकास क्या होता है इसके बारे में देखते हैं कि प्रारंबिक नेमन कोटी के जीवों से क्रमिक परिवर्तनों द्वारा अधिक अधिक जीवों की उत्पत्ति को हम क्या कहते हैं जयाविकास ओर्गैनिक इवोरेशन्स बाकि और important point इसमें इतना नहीं है मनुष्य में लगब क्या होते हैं कितने अफसे से इंग पाई जाते हैं तो ये पाई जाते हैं हमारे 100 सरफपर्थम प्रकास अंसलेशी जीव साइनो बैक्टिरिया थे सबसे पहले प्रकास अंसलेशी जीव पॉन से थे उनका नाम क्या है उनका नाम है क्या साइनो बैक्टिरिया और पक्षियों को जो विकास हुआ था वो एक्चली क्या हुआ था सरी स्रप से हुआ था ऐसा माना जाता है और जल और इस्थल चर जो जल में भी चलते हैं और इस्तल परपि जैसे मगरमाच होते हैं, ऐसे जीओं का किससे हुआ है, ये हुआ है, मतस से वर्ग से, और इस्थनी वर्ग के, जन्तों का विकास भी क्या हुआ है, स्तरी सरब से हुआ है, तो आपसे important जो questions पोस्ता है, आपसे पोस्ता जली स्तलचर पक्षी और यह परकास हंसलेशी जीप कौन से होते हैं तो यह पूरा ही पॉइंट हाइए आप भी इसको इसी तरह से हाइड़ेट करना अपने बुक को ठीक है हाइलेट करके छोड़ना नहीं है उसको रिविजन में मारना है उसका ठीक है रिविजन जरू करना है उसका ठीक है अब देखे जीवास्म क्या होते हैं सिंपल के अनेक ऐसे प्राचिन कालिन जीवों के पाल बोगे अब शेस जो हमारी पिट्सवी पर विद्यमान होते हैं awareness जीवास्म करते हैं और जोह इंसका भ्यान करते हैं कैसे जीव मरेत कैसे अफसेज बने कैसे चट्टान बनी कौन से जीव की मातरा इस चट्टान में काफी अधिक है पत्तर में है वह ये बगराशल क्या होगा जीवास्म विजानिक्या मिका घ्लांक्रता ऑच्टा चल्वा फिलोस्टोफिक जुलोजिक किस ने लिखी थी यह कभी एक्जाम में कोशन बुक का नाम दे देता है और आपसे पोस्ता है इसके रचेता कौन है रचनाकार कौन है इसके लेखक कौन है तो इसके लेखक हैं लेम मार्क इस सिदान्त के नुसार जीवो एवं इनके अंगों में सतत बड़े होते रहने की प्राकर्तिक परकर्ती होती है अब हम बात करते हैं डार्विन के बारे में चार्ल्स डार्विन इसका पूरा नाम था तो चार्ल्स डार्विन ने 1809 से लेकर के 1882 इसवी ने 1831 में बीगल नाम भीखमाग विश्वी सरवेक्षन जाहाच पर पूरे देश का पूरे हुआज करा था इसके लिए आपको याद अकना है चार्ल्स डार्विन ने क्या करा था विगल नामक एक जाहाच का नाम एक चुलि एटीक है बीगल एक जाहाच का नाम उस जाहाच पर बैट करके पूर विग्यान कि बोटेन कहते हैं उसको Uzका नाम बताया उसका नाम है Your Fratus अर एक लिया था एक लर ने 1813 स्वी में वरंसपती जगत का वर्गी गण करा वह के बादम や whd आति राट किस वहकी में जोड़ दीजिए को आप शूड़ा इस अब याद रखेंगा या और शूट एक बेसल acost बदकी जगत का बरिंस ने abd लूख रसेज़ेगे वहीत लुट का में से यह को देगा आपको आप यह याद रखना है। स्लूजत को क्लोल फिर आहिसे में लॉज्या को पी पर लॉख में किसका दिन करने जाता है है। प्रोटीन यूक्त भोजन जल और अक्सीजन प्राप्त हो जाता है ठीक है तो आपको इस सेवाल का नाम याद लखना है क्या है ये को रेडा नामक सेवाल क्या होता है अंतरिक्ष अपने कैबिन में रखता है इसको कौन से से सवाल से अंत्रिक श्यारान के कैबिन में और उसको अंत्रिक श्यारात्री को क्या की मिलता है प्रोटिन यक्तş, बोजन, जल, मिलता है सवाल का नाम बताईए partirf Sorry, Girl Rela, ठीक है? आगे बात करते है कि... कावक जो होता है, इसके अध्यन को कावक बिग्यान कहते है माइक enquantoizen में किसका अध्यन होता है, इसके अध्यन होता है कवक का तो आपके लगे कि के अध्यन होता है, वो कवक का वर्ड यूज नहीं करेगा आपके सामने, ये सब्द नहीं देगा आपको questions में, वो देगा mykolozy, आपको English की term में, English की word आपको याद करने पड़ेंगे, किसी भी exam को देने से पहले, तो वो आपसे उम्मेद करता है कि आप कम से कम छोटी मोडी जो termolozy है science की वो आप याद कर आपको साथ है और यहाथ है, ऐसमें को सा कम करता है तो यह आपका, आकेरस, इसके बीज, ठीक है, गंजापन, टीनिया, कैपिटीज, दाज जो होता है, वो इसके द्वारा होता है, तो यह सब कवक आप याद कर लेजेगा, आप मैडिकल की तियारी तो फ़र नहीं कर रहे होंगे, अगर कर रहे हैं अब तियारी तो आपको यह समझे पहले से य हीृआ जाणू की खोज, रोब इसके विजञानि की ने करी थी, इसका नाम कैसा का ता इवान विसके, ठीक है, इवान विसके, जीवानु क क्या होते हैं, इसके खोज हुई थी, stranger 183 में होलेंड के, एट ट ओम लिवेन, वॉक ने की थी और जीवानू विज्ञान का पिता क पूर्फिस को बोलते हैं तो यह बोलते हैं लिवेन हो को पिलップ अधिक दिनों तक सुरक्षित रहने के लिए इसका एक पाश्ची करन होता है ठीक है तो हम दो तरीके होते हैं यो मसको उबाल फेकर में उबना 유ふ पेजर में उबाल देते हैं जिस्ते क्या होता है दूद्ध लंबे समय चलता है आप देखते होंगे आप जिसे आमूल वगरा दूद्ध यूज़ करते हैं इसको गरम करते हैं और हाई पर क्या होगा सब्सक्राइब दूद्ध में अपनाया जाता है उसमें दूद्ध को कितने मिन तक गरम करा जाता है तो यह था 30 मिनट अगर बात पूलेगा सब्सक्राइब तो इसमें क्या है 15 सेकंड तो एक्जाम में मैक्सिम वह टाइम पूस्टा है टेंपरेचर बहुत कमी पूस्ता है अगर आप किसी स्टेट पीसेस के त्यारी कर रहे हैं वहां पर आप से पूस्ट सकता है टेंपरेचर मतलब कितने डिगरी सेल्सेस अगर वह बाला जाएगा तो आगे बात करते हैं इसमें सवहन उत्तक अथार्थ जाइलम एवं फ्लेवं का पूर्णते अभाव होता है तो यह डियर्क्ट आपको सुम्हें नहीं आएगा थोड़ा सब लेते हैं चलिए कि ब्रया जाइलम एवं फ्लेवं का पूर्णते अभाव होता है इस समु को ब्रस्पति जगत का एमफी बीया वर्ग भी कहा जाता है इस समुदाय के पौधे मर्दा अप्रदन को रोकने में सहायता परदान करते हैं और सबसे इंपरेंट पॉइंट इसमें यह है कि इस फेग नम नामत मास अपने स्वैम के भार से 18 गुना अधिक पानी सोखने की शमता रखते हैं इसलिए माली इसका उपयोग पौधे को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाते समय सूखने से बचाने के लिए करते हैं अगर एक पौधा लंबा ट्रैवल कर रहा है जैसे कि कोई आपके स्थेट है वहां पर कोई चीच काफी अच्छी उखती है जैसे हम कहते हैं कुछ स्थेट में कड़ी पत्ता काफी अच्छा उखता है और मैं आप से बोलू कि दिल्ली मत्रामसा करना है उसको और आप रहते आगे दिखिए हम बस यह पढ़ते हैं टेरी डोफाइडा क्या होता है इस समुके पौधे नमी शैंद और इस्तानों जंगलों पाड़ों पर अधिकतर पाई जाते हैं पौधों का सरीर क्या होता है जड तना साखा पत्या में विभेशित होता है तना सादनते क्या होता है प्राइजों के रूप में होता है तो इतना मत पढ़िये फिलाल और वस इतना पढ़ना कि पौधे बिजानु जनक होते हैं पौधे क्या होते हैं पौधे होते हैं बिजानु जनक और जनन की क्रिया कहा करते हैं बिजानु के द्वारा ही होती है फिर हम बात करते हैं नगन बैक्ष विद्य होते हैं यह क्या होते हैं यह होते हैं मेरुद भीद्यgent सबसे च्छोटा अनावर्त बीजी पौधा कौन सा है यह कोसमें ठखेए बस इसमें ठीक है इसको हुलेट करना जीगो बाइलोवा को मेडेन हेयर ट्री भी कहते हैं मेडेन हेयर ट्री किसको बोलते हैं तो यह बोलते हैं जीगो बाइलोवा को देखिए एक बीज पत्री पौदे कौन कौन से होते हैं तो ये कौन से कुल से बिलॉम करते हैं किस गोत्र से बिलॉम करते हैं अगर मैं ये कौन तो कुछ गलत नहीं होगा देखिए उन पौदो को कहते हैं जिनके बीज में सिर्व एक बीज पत्र पाए जाते हैं और इनके चानी में नीचे जसानी दे घया उसमें दीया गया है आपको करते हैं तोες किस कुल से करते हैं तो यह करते हैं आपके वालम मेखा बास गन्ना चाोल जौर बाज्रा जो जई आदी इनके कुल का नाम क्या है इनके कुल का नाम है ग्रेमी नेसी याद रहेगा बिल्कुल रहेगा आपको बस बाकी कुल के नाम के आपको आवश्यक्ता नहीं है याद करने की ठेक है तो बच्चो आज के इस वीडियो में बस क्यों इतना है प्लीज प्रेस दाब यदि कन अगर यह वीडियो आपको पसंद लाया हो और आप ने बुक को हाईलाइट करा होगा यह कॉझ अपको यह वीडियो पसंद लाइह होगा मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको जी वीडियो अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा है तो प्लीज को लाइक करिए उसमें कंजूसी मत करिए और आपका जो भी फैंड कमपटिशन के त्यारी कर रहा है उस तक इस वीडियो को शेर कर दिजिए आप भी आगे बढ करने का मौखा देजिए और आप इस चैनल में अगर कॉंट्रिबूट करना चाहते हैं अगर आप वर्किंग के किसी प्राइविट सेक्टर में या गवर्मेंट सेक्टर में आप पीटिम के मादियों